सैफ अली खान,बॉलीवुड के टैलेंटेड एक्टर्स में से एक हैं। उन्होंने कई सुपर-डुपर हिट फिल्मों में काम किया है। जैसा कि हर कोई जानता है कि सैफ अली खान पटौदी खानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। उनके दिवंगत पिता का नाम मंसूर अली खान है, जिनकी गिनती देश के सबसे अमीर हस्तियों में होती है। अब पटौदी खानदान से होने के बाद सैफ अली खान के कई सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। रिपोर्ट की माने तो एक्टर 5000 करोड़ की संपत्ति के मालिक हैं, लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि एक्टर के पास इतनी संपत्ति होने के बावजूद वो अपने चारों बच्चों इब्राहिम, सारा, तैमूर और जे को अपनी अकूत संपत्ति में से एक फूटी कौड़ी भी उन्हें नहीं दे सकते हैं। ऐसे में हम आपको ये बताएंगे कि आखिर किस वजह से सैफ अली खान की प्रॉपर्टी में उनके चारों बच्चों को हिस्सा क्यों नहीं मिलेगा। जानकारी के मुताबिक सैफ अली खान का लग्जरी हाउस पटौदी पैलेस 1968 के एनिमी डिस्प्यूट एक्ट के अंतर्गत आता है, इसलिए कोई भी इस प्रॉपर्टी पर अपना हक नहीं जमा सकता है और उन्हें विरासत में भी नहीं दिया जा सकता है। पटौदी हाउस की सारी आलीशान संपत्ति इसी के अंतर्गत आती है। खबरों के मुताबिक अगर सैफ अली खान अपनी इन संपत्तियों पर हक जमाना चाहते हैं तो इसके लिए उन्हें हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ेगा। वहीं अगर हाई कोर्ट से पक्ष में फैसला नहीं आता है तो वो सुप्रीम कोर्ट की शरण ले सकते हैं। इसके बाद भारत के राष्ट्रपति से भी गुहार लगाई जा सकती है। हालांकि इस पर कोई भी एक्शन लेना काफ़ी मुश्किल होगा। कहा तो ये भी जाता है कि सैफ अली खान के परदादा हमीदुल्ला खान ब्रिटिश शासन के तहत नवाब थे। उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी की वसीयतनामा भी नहीं कराया था। इसी के चलते सैफ अली खान के लिए इस पूरी जायदाद को पाने के लिए लंबी लड़ाई लड़नी पड़ेगी। वहीं सैफ के कुछ वंशज पाकिस्तान चले गए थे, इस वजह से उनकी पैतृक प्रॉपर्टी शत्रु विवाद अधिनियम के तहत आ गई। इस वजह से सैफ के लिए अपनी इस पुश्तैनी जायदाद के लिए लड़ना काफ़ी मुश्किल होगा। हालांकि इन सब के बावजूद अगर सैफ अली खान अपनी अकूत जायदाद को अपने चारों बच्चों के नाम करने की कोशिश करते हैं तो एक्टर के परदादी के पाकिस्तान में वंशज इस मामले पर आपत्ति उठा सकते हैं। वहीं सैफ अली खान के पर्सनल लाइफ की बात करें तो साल 1991 में उन्होंने अमृता सिंह से शादी की थी, जिसके बाद उनके दो बच्चे सारा अली खान और इब्राहिम अली खान का जन्म हुआ। हालांकि शादी के कुछ सालों बाद सैफ और अमृता का तलाक हो गया था। इसके बाद उन्होंने साल 2012 में करीना कपूर से शादी की, जिसके बाद उनके दो बेटे तैमूर और जे का जन्म हुआ। फिलहाल इस खबर में इतना ही। हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।